तो फ्रेंड्स Counseling से रिलेटेड अभी भी काफ़ी सारे डाउट्स यहाँ पे आ रहे थे, तो willingness और Counseling वगैरह का सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा, जो भी डिटेल्स वगैरह सारी मैं इस वीडियो में दे दूंगा आपको। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना, स्किप बिल्कुल मत करना। और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब सब लोग जरूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना यार। और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब आप जरूर कर लेना ताकि मेरे से कनेक्टेड रहो, ठीक है। तो देखो second counseling में अगर जिसको college change करना है उसके लिए यहाँ पे उसको willingness सेंड करनी पड़ेगी नाइनटीन्थ को। तो उसके लिए मेरे चैनल से कनेक्टेड रहना, मैं आपको उस पर वीडियो बना के दे दूंगा कल। तो मेरे चैनल से जरूर कनेक्टेड रहना, सब्सक्राइब सब लोग जरूर कर लेना। तो बाकी जिन जिन का नेम नहीं आया उनको willingness यहाँ पे नहीं सेंड करनी, वो अपने आप ही second counseling में कंसीडर हो जाएंगे। और अगर कोई सीट खाली होगी तो आपको ईजिली मिल जाएगी, तो चिंता करने वाली बात नहीं है उसमें। आपको वहाँ पे अभी willingness वगैरह का कुछ नहीं करना, बस जिसको college change करना है उसके लिए willingness वहाँ पे सेंड करनी पड़ेगी आपको। तो उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा एक अलग से। तो देखो यहाँ पे Counseling के लिए ये भी लिखा है कि जो कॉलेज आपने अगर चेंज करना है तो उसके लिए आप यहाँ पे प्रेफरेंस नहीं चेंज कर सकते। तो जैसे कि फर्स्ट Counseling में जो फर्स्ट ऑनलाइन एडमिशन शेड्यूल था वो फॉलो किया गया था, जैसे बारह को कॉलेज allotment और merit list आ गई थी, उसके बाद सोलह और सतारह को बच्चों की यहाँ पे एडमिशन शुरू हो गई थी, fee payment वगैरह यहाँ पे सब कुछ शुरू हो गया था। वैसे जो डेट्स वगैरह और शेड्यूल और प्रोसीजर वगैरह वो भी second counseling के लिए वैसे ही फॉलो किया जाएगा यहाँ पे। तो जो second counseling की date है, मतलब जो लिस्ट आएगी ना second counseling की, वो ट्वेंटी को आएगी, यहाँ पे देख सकते हो पाँच बजे तक की लिस्ट आ जाएगी। तो मेरे चैनल से कनेक्टेड रहना, मैं लिस्ट में वीडियो जरूर बनाऊंगा। और सब्सक्राइब अभी तक आप सब लोगों ने जरूर कर लिया होगा, इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना। वैसे तो अगर कुछ बच्चों को जैसे कोई दिक्कत आ रही थी, कोई मिस्टेक वगैरह हो गई थी, तो second counseling में एक ऑप्शन रहता है कि यहाँ पे हो सकता है डिस्क्रिपेंसी वगैरह आप यहाँ पे क्लियर कर पाओ। जैसे अगर आपको लिस्ट में नेम आ जाएगा तो आप यहाँ पे डिस्क्रिपेंसी वगैरह क्लियर कर पाओगे। तो वैसे मैंने एक और वीडियो भी यहाँ पे बना रखी है dhe की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पंजाब यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस वगैरह के लिए, तो उस वीडियो को जरूर देख लेना और उसको पहले रिलेट करना खुद से, और उसके बाद जो भी आपको स्टेप फॉलो करना है वहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो उस वीडियो को जरूर देख लेना इस वीडियो को खत्म होने के बाद। तो यहाँ पे आप सब कुछ समझ गए होंगे कि जो second counseling की जो लिस्ट है वो ट्वेंटी को आ जाएगी, जो और एडमिशन वगैरह ट्वेंटी के बाद से शुरू हो जाएगी। जैसे पहले यहाँ पे बारह को लिस्ट आ गई थी, उसके बाद सोलह और सतारह को एडमिशन शुरू हो गई थी। तो वैसे second counseling के एडमिशन के लिए जो डेट्स वगैरह है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। fee payment वगैरह आपको इन्हीं डेट्स को ऐसे करनी होगी। तो वैसे ये देखो जो fee payment वगैरह करनी है ना, जैसे यहाँ पे इस दिन को यूटी पूल के लिए जनरल कैटेगरी के लिए है, तो आप देखो यार उसी दिन को पूरी कोशिश करना कि आप fee payment कर दो, क्योंकि उसके अगले दिन कुछ बच्चों को यहाँ fee payment वगैरह में दिक्कत आती है। तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बना रखी है कैसे आपको fees पे करनी है, और अगर आपको फ़ी के लिए रिलेटेड कोई दिक्कत आ रही है तो वो वीडियो को एक बार जरूर चेक कर लेना। मैंने और भी वीडियो यहाँ पे अपलोड कर रखी है। तो देखो fees यही है कि जब आपको आए ना और एडमिशन वगैरह के लिए जिस दिन आपकी जो कैटेगरी है उसी दिन आप पूरा उसमें पार्टिसिपेट करने की पूरी कोशिश करना, और मतलब अपनी एडमिशन उसी दिन का आप करवा लेना ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। और उसके बाद भी कोई दिक्कत आती है तो आप बता देना, और कॉलेज से कॉन्टैक्ट करने की पूरी कोशिश यहाँ पे आप करना। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि नाइनटीन को सबसे पहले आपको willingness सेंड करनी है, अगर आपको college change करना है तभी आपका college change के लिए यहाँ पे माना जाएगा। बाकी अगर आपका लिस्ट में नेम ही नहीं आया था तो आप अपने आप कंसीडर यहाँ पे हो जाओगे second counseling के लिए, और अगर कोई सीट्स वगैरह होंगी तो वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। अब तो कुछ यहाँ पे डाउट ऐसे भी आ रहे थे कि हमारी इतने परसेंटेज बन रही है और हमारा अभी लिस्ट में नेम नहीं आया, तो अगली Counseling में चांसेस है कि नहीं। और जैसे कि मैंने बताया था कि अगली Counseling में भी कट ऑफ के थोड़े कम ही चेंजेस होते हैं, ज़्यादा कुछ चेंजेस भी नहीं होते। तो उसके रिलेटेड भी काफ़ी सारे बच्चे यहाँ पे पूछ रहे थे कि हमारा अगली लिस्ट में नेम आएगा कि नहीं और हम क्या करें अभी। तो उसके लिए जैसे मैंने पहले भी कहा था तो अभी भी यही बोलूँगा कि अगर आप वेट कर सकते हो तो ही वेट करो। लग रहा है कि अगर आपका नेम बिल्कुल भी नहीं आएगा या कुछ और आपको इशू लग रहा है ना, या फिर आपको सिक्योर फील नहीं हो रहा तो आप किसी दूसरे कॉलेज में फॉर्म जरूर फिल कर लेना। देखो फॉर्म तो आपको यहाँ पे जरूर फिल कर लेना चाहिए कम से कम एक दो कॉलेज का, अगर आपका नेम यहाँ पे नहीं आया, ताकि आप सिक्योर रहो एक तरह से। तो यही मैं बोलूँगा, आप एक बार खुद से रिलेट करके देखना, अगर आपको कुछ भी समझ आ रहा है तो उसके बाद आप फॉर्म वगैरह फिल कर लेना, और अगर आप वेट करना चाहते हो तो ही वेट करना। बाकी सब कुछ मतलब ये आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है कि कैसा आप अपने बारे में सोच रहे हो, कैसा आप करना चाह रहे हो। और अगर आपको लग रहा है ना कि जैसे यहाँ पे आपकी एडमिशन नहीं हो पाएगी और बाकी जगह भी एडमिशन वगैरह सब बंद हो जाएगी, तो ज़रूर आप दूसरी जगह में एडमिशन के लिए पता कर सकते हो, ताकि ये मतलब आपका टाइम ना वेस्ट हो और आपका कहीं जैसे एडमिशन नहीं हो पाई तो साल वगैरह ना वेस्ट हो जाए। तो उसके लिए आपको खुद ही सब कुछ सोचना पड़ेगा अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कि आपको अब क्या करना है। बाकी मेरे से कनेक्टेड रहना, मैं और वीडियोस भी बनाऊंगा, आपको मतलब गाइडेंस वगैरह पूरी दूंगा कि आपको अभी क्या करना चाहिए। और उसके अलावा जो कुछ भी है वो आपको खुद ही सोचना पड़ेगा, college change करना, लिस्ट में नेम नहीं आया तो दूसरे कॉलेज की तरफ जाना या फिर यहाँ पे वेट करना, तो उसके लिए आपको थोड़ा बहुत तो यार ज़रूर सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो अपनी फैमिली को मिलके कंसल्ट करना, उनको बताना कुछ भी बात है और उनसे भी कुछ पूछना, वो भी आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे समझेंगे और आपको एडवाइस जरूर देंगे। बाकी मेरे से कनेक्टेड यार जरूर रहना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा है, सब लोग सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगली वीडियो भी यहाँ पे जल्दी आने वाली है और आपको ऐसी कुछ ना कुछ वीडियोस इंपॉर्टेंट मिलती रहेंगी यहाँ पे। और इस वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना, बहुत सारे लोग यार लाइक भी नहीं करते, तो लाइक सब लोग जरूर कर देना, मैं होप करता हूँ सब लाइक कर देंगे और सब्सक्राइब भी कर देंगे। और वीडियोज़ यार जरूर देखते रहा करो, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट वीडियोज़ वगैरह यहाँ पे अपलोड करता रहता हूँ। बहुत सारे बच्चे वीडियो नहीं देखते और पूरी भी नहीं देखते, तो वीडियो को जरूर देखा करो यार। तो बस मिलते हैं अगली वीडियो में, till then guys stay happy and spread happiness.